नमस्कार, VKB NEWS के खास प्रोग्राम में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। कोरोना काल में बंद कॉलेजों को खोलने की तैयारी है। कुछ शर्तों के साथ राज्य के उच्च और तकनीकी शिक्षा मंत्री उदय सामंत ने 20 अक्टूबर से राज्य के सभी गैर कृषि विश्वविद्यालय, डीम्ड विश्वविद्यालय से संबद्ध कॉलेज 50% क्षमता के साथ खोले जाने की घोषणा की है। इस बीच राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ दर्ज मामले में सीबीआई ने चीफ सेक्रेटरी सीताराम कुंटे और डीजीपी संजय पांडे को भी समन जारी किया है। सरकार ने इसे हाईकोर्ट में चुनौती दी है। तो एक रेस्टोरेंट को दूसरी जगह शिफ्ट कराने का एक रोचक मामला भी सामने आया है। जिलाधिकारी के आदेश को खारिज करते हुए अदालत ने ये टिप्पणी में कहा है कि लगता है राजनीतिक दबाव के कारण ये आदेश दिया गया है। उधर राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में ये फैसला लिया गया है कि सरकार की ओर से पदोन्नति में आरक्षण बनाए रखने के समर्थन में दलील दी जाएगी। इसके लिए राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट में अतिरिक्त शपथ पत्र दाखिल करेगी। मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त की मुश्किलें और बढ़ सकती हैं। एनआईए कांदिवली crime ब्रांच के पूर्व इंस्पेक्टर सुनील माने को इस मामले में अप्रूवर बना सकती है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
राज्य के उच्च और तकनीकी शिक्षा मंत्री उदय सामंत ने 20 अक्टूबर से राज्य के सभी गैर कृषि विश्वविद्यालय, डीम्ड विश्वविद्यालय से संबद्ध कॉलेज 50 फीसदी क्षमता के साथ खोले जाने की घोषणा की है। हालांकि कक्षाओं में वे ही विद्यार्थी बैठ सकेंगे जिन्हें कोविड 19 की दोनों वैक्सीन लग चुकी है। मुंबई में विद्यार्थियों को लोकल ट्रेन से यात्रा की अनुमति देने के लिए मुख्य सचिव को प्रस्ताव भेजा जाएगा। मंत्री सामंत ने कहा कि सभी कॉलेज यूनिवर्सिटीज को केंद्र और राज्य सरकार के समय समय पर जारी गाइडलाइंस एसओपी का पालन करना जरूरी होगा। जो विद्यार्थी प्रत्यक्ष रूप से कॉलेजों में उपस्थित नहीं हो सकेंगे उन्हें ऑनलाइन सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। अलग अलग चरणों में छात्रावास शुरू करने को लेकर संचालक उच्च शिक्षा और तकनीकी समीक्षा कर आवश्यक कार्रवाई करे। उधर पुणे में सामंत की घोषणा से पहले ही 12 अक्टूबर से कॉलेज खोल दिए गए। प्रतिबंधित क्षेत्रों के विश्वविद्यालयों और संबंधित कॉलेजों को स्थानीय प्रशासनिक स्तर पर निर्णय लेने को कहा गया है। उनके लिए विश्वविद्यालय संबंधित संस्थाओं के प्रमुखों और कॉलेज प्राचार्यों के साथ स्थानीय जिला प्रशासन विशेष मुहिम शुरू करेंगे। इस मुहिम में 18 साल से ज्यादा आयु के विद्यार्थियों के साथ टीचिंग, नॉन टीचिंग स्टाफ के टीकाकरण को वरीयता देने को कहा गया है। राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ दर्ज मामले में सीबीआई ने चीफ सेक्रेटरी सीताराम कुंटे और डीजीपी संजय पांडे को भी समन जारी किया है। ये समन पुलिस अधिकारियों के तबादलों और नियुक्ति में कथित राजनीतिक हस्तक्षेप के आरोप में देशमुख के खिलाफ दर्ज प्राथमिकी की जांच के सिलसिले में भेजे गए हैं।
सीबीआई ने उन्हें इस सप्ताह से पहले पेश होने के लिए कहा गया था। इसे राज्य सरकार ने बॉम्बे हाई कोर्ट में चुनौती दी है। न्यायमूर्ति नितिन जमादार और न्यायमूर्ति एस वी कोतवाल की पीठ के समक्ष राज्य सरकार ने इसका उल्लेख करके इस पर तत्काल सुनवाई का अनुरोध किया। हाईकोर्ट ने मामले की सुनवाई के लिए 20 अक्टूबर की तारीख तय की है। बुधवार को राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख ने बॉम्बे हाई कोर्ट से कहा कि ईडी द्वारा कथित मनी लॉन्ड्रिंग मामले में उनके खिलाफ कार्यवाही, हत्या और जबरन वसूली जैसे संगीन अपराधों के आरोपी के दावे पर आधारित है। न्यायमूर्ति नितिन जमादार और न्यायमूर्ति एस वी कोतवाल की पीठ ने देशमुख की याचिका पर दोनों पक्षों को सुनने के बाद कहा कि इस पर आदेश बाद में सुनाया जाएगा। देशमुख ने इस याचिका में ईडी द्वारा उन्हें जारी किए गए समन और मामले में पूरी कार्यवाही रद्द करने का अनुरोध किया है। एक रेस्टोरेंट को दूसरी जगह शिफ्ट करने का मामला काफी रोचक है। होटल मूनलाइट के मालिक ने पडली बाराव गांव से अपने शराब के ठेके को जुन्नर के शहरी इलाके में दूसरी जगह शिफ्ट करने की मांग की, लेकिन स्थानीय जिलाधिकारी ने इसे मंजूरी नहीं दी। दरअसल शराब के ठेके को जिस दूसरी जगह पर शिफ्ट करने के लिए आवेदन दिया गया था, वहां पास में एक स्कूल भी था। इसी वजह से जिलाधिकारी ने इसे रिजेक्ट किया था। मामला हाई कोर्ट में पहुंचा तो जस्टिस कुलकर्णी ने कहा कि ऐसा लगता है कि अत्यधिक राजनीतिक दबाव में जिलाधिकारी ने ये निर्णय दिया है। टिप्पणी में अदालत ने कहा कि स्कूलों के ऊपर जिम्मेदारी होती है कि वे छात्रों के अंदर उच्च नैतिक मूल्यों को पनपने के लिए मदद करें और उन्हें वैसा माहौल प्रदान करें। जस्टिस गिरीश कुलकर्णी ने कहा कि याचिकाकर्ता अदालत में जिरह के दौरान अदालत के सामने ये साबित करने में असमर्थ रहे कि उनके स्कूल द्वारा दी जा रही शिक्षा में शराब परोसने वाला रेस्टोरेंट बाधा बन सकता है और बच्चों पर इसका गलत असर हो सकता है। बॉम्बे हाई कोर्ट ने इसी आधार पर याचिका को खारिज कर दिया। आदिवासी बच्चों के लिए स्कूल और हॉस्टल संचालित करने वाले तीन सोशल वर्कर्स ने बॉम्बे हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में यह फैसला किया गया है कि सरकार की ओर से पदोन्नति में आरक्षण बनाए रखने के समर्थन में दलील दी जाएगी। इसके लिए पदोन्नति में आरक्षण को बनाए रखने के लिए सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई विशेष अनुमति याचिका में राज्य सरकार अतिरिक्त शपथ पत्र दाखिल करेगी। बैठक में पिछड़ा वर्ग पदोन्नति व सरल सेवा में प्रतिनिधित्व से जुड़ी जानकारी इकट्ठा कर उससे सरकारी नौकरियों में आरक्षण निश्चित करने को लेकर मुख्य सचिव की अध्यक्षता में गठित समिति की रिपोर्ट पर भी विस्तृत चर्चा हुई। समिति ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति की ही तरह घुमंतु जातियों और विशेष पिछड़ा वर्ग का भी पदोन्नति में पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है, इसीलिए इन वर्गों को भी पदोन्नति में आरक्षण देना जरूरी है। अब राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट में इन वर्गों को पदोन्नति में दिया गया आरक्षण कायम रखने की मांग करेगी। इन मुद्दों पर सुप्रीम कोर्ट का ध्यान खींचने के लिए अतिरिक्त शपथ पत्र दाखिल किया जाएगा। इसके लिए वरिष्ठ कानूनी विशेषज्ञों की मदद ली जाएगी। बता दें कि देश के संविधान में अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति का पदोन्नति में पर्याप्त प्रतिनिधित्व न होने के चलते इस वर्ग को पदोन्नति में आरक्षण देने का प्रावधान किया गया है। इसे आधार बनाया जाएगा।
एनआईए एंटीलिया जिलेटिन केस और हिरेन मनसुख Murder केस में हालांकि एनआईए ने मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह को अभी तक आरोपी नहीं बनाया है, लेकिन पिछले महीने दायर चार्जशीट में जैश उल हिंद के नाम से आए टेलीग्राम मैसेज को लेकर कुछ गवाहों के बयान डाले हैं, जिससे परमबीर सिंह भी शक के घेरे में है। परमबीर सिंह को इन गवाहों के स्टेटमेंट के बाद समन भी भेजा गया, लेकिन वह जांच एजेंसियों की रडार से बाहर है। सूत्रों के अनुसार कांदिवली crime ब्रांच के पूर्व इंस्पेक्टर सुनील माने आने वाले दिनों में परमबीर सिंह के लिए टेंशन बढ़ाने वाले साबित हो सकते हैं। एक अधिकारी के अनुसार एनआईए को अपने केस को मजबूती देने के लिए एविडेंस के साथ-साथ कुछ अप्रूवर भी चाहिए, पर मनसुख हिरेन Murder में एनआईए किसे अप्रूवर बनाएगी, ये बड़ा सवाल है। लेकिन सूत्रों के अनुसार संभव है सुनील माने को इसके लिए तैयार किया जाए या सुनील माने खुद इसके लिए तैयार हो जाए। इसलिए हलकों में चर्चा है कि सुनील माने परमबीर सिंह के लिए एक और परेशानी का बड़ा कारण बन सकते हैं।
पाकिस्तान और बांग्लादेश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का अधिकार क्षेत्र बढ़ाने के बाद पंजाब और पश्चिम बंगाल जैसे प्रदेश केंद्र सरकार के फैसले का विरोध कर रहे हैं, तो कांग्रेस में लगता है गिले शिकवे दूर होने लगे हैं। कांग्रेस में जी ट्वेंटी थ्री समूह के नेता गुलाम नबी आजाद के राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा के साथ एक ही फ्रेम में दिखने के बाद अटकलें तेज हो गई है। इस बीच राजद नेता लालू यादव के बिहार आगमन को यादगार बनाने की कोशिशें तेज है। प्रदेश को नई रोशनी देने के लिए छह टन वजनी लालटेन स्थापित करने की प्रक्रिया जारी है। उधर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह सप्ताहांत में दो दिनों के दौरे पर अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स पहुंचेंगे। पहली बार शाह को नेशनल सिक्योरिटी गार्ड यानी एनएसजी की सुरक्षा दी जाएगी। आप नेता अरविंद केजरीवाल ने सधा हुआ तीर छोड़ा है। उन्होंने दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल को चिट्ठी लिखकर छठ पूजा समारोह की अनुमति देने का आग्रह किया है। मिली तो वाह वाह, ना मिली तो भी वाह वाह। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
केंद्रीय गृह मंत्रालय ने पाकिस्तान और बांग्लादेश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का अधिकार क्षेत्र बढ़ा दिया है। अब बीएसएफ अधिकारियों को पश्चिम बंगाल, पंजाब और असम में देश की सीमा से लगे 50 किलोमीटर तक के इलाके में तलाशी, गिरफ्तारी और जब्ती की अनुमति मिल गई है। साधारण भाषा में कहे तो अब मजिस्ट्रेट के आदेश और वारंट के बिना भी बीएसएफ इस अधिकार क्षेत्र के भीतर एक्शन ले सकती है। केंद्र के इस आदेश के बाद पंजाब में सियासी बवाल मच गया है, क्योंकि पंजाब में फिलहाल स्थानीय पुलिस किसी भी कार्रवाई में बीएसएफ की मदद करती थी। कांग्रेस और अकाली दल ने इस फैसले का जोरदार विरोध किया है। खुद मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने इसे राज्य के अधिकार पर हमला बताया है। उन्होंने कहा कि मैं भारत सरकार के एक तरफा फैसले की कड़ी निंदा करता हूँ। यह संघीय ढांचे पर सीधा हमला है। मैं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से आग्रह करता हूँ कि इस तर्कहीन फैसले को तुरंत वापस ले। कैप्टन अमरिंदर सिंह अकेले ऐसे नेता है जो केंद्र के इस फैसले के साथ खड़े दिख रहे हैं। उन्होंने कहा कि कश्मीर में हमारे जवान मारे जा रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा हथियार और नशीले पदार्थ पाकिस्तान की ओर से पंजाब में भेजे जा रहे हैं। बीएसएफ की बड़ी उपस्थिति और शक्तियाँ हमें और मजबूत करेगी। केंद्रीय सशस्त्र बलों को राजनीति में न घसीटे।
कांग्रेस में जी ट्वेंटी थ्री समूह के नेता गुलाम नबी आज़ाद के राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा के साथ कई बार एक ही फ्रेम में दिखने के बाद अटकलें शुरू हो गई है। लखीमपुर खीरी मामले को लेकर कांग्रेस प्रतिनिधिमंडल के साथ राष्ट्रपति से मुलाकात के दौरान और 1971 के युद्ध पर फोटो प्रदर्शनी गुलाम नबी आज़ाद, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के साथ दिखे। चर्चा बनी रही कि क्या कांग्रेस में जी ट्वेंटी थ्री समूह के नेताओं का पार्टी के शीर्ष नेतृत्व के साथ समझौता हो गया है। कांग्रेस के भीतर भी ऑल is well जैसी मुस्कुराहट देखी जाने लगी। अभी कुछ दिन पहले ही राज्यसभा सांसद कपिल सिब्बल ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस से जुड़े मामलों को लेकर आक्रामक रुख अपनाया था। सिब्बल का कहना था कि कोई नहीं जानता कि पूर्णकालिक अध्यक्ष की अनुपस्थिति में पार्टी में कौन निर्णय ले रहा है। सिब्बल ने यह भी कहा था कि असंतुष्ट गुट जी ट्वेंटी थ्री मुद्दों को उठाता रहेगा। इसके बाद पार्टी के सदस्यों की तरफ से सिब्बल के घर के बाहर विरोध प्रदर्शन किया गया था। इस घटना के बाद से पार्टी के वफादार माने जाने वाले धड़े और असंतुष्ट धड़े के बीच तनाव बढ़ गया था। अब शनिवार कांग्रेस कार्य समिति की होने वाली बैठक में काफी कुछ मुद्दे सुलझने के आसार है। गुलाम नबी आजाद ने ही कांग्रेस कार्य समिति की बैठक बुलाने के लिए कांग्रेस की कार्यवाहक अध्यक्ष सोनिया गांधी को पत्र लिखा था। तारापुर और कुशेश्वर स्थान विधानसभा उपचुनाव के लिए चुनाव प्रचार करने राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के पटना आने की बात कही जा रही है। हाल ही में राजद के एक नेता ने कहा था कि लालू यादव 20 अक्टूबर को पटना आएंगे। इस बीच यह भी खबर सामने आई है कि वह 25 और 26 अक्टूबर को इन दोनों ही क्षेत्रों में चुनाव प्रचार करने स्वयं जा सकते हैं। तीन साल बाद पटना आने वाले लालू यादव के आगमन को यादगार बनाने की भी तैयारी की जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश कार्यालय में वजनी लालटेन का इंतजाम हो रहा है। इसमें खास बात यह है कि यह लालटेन कहीं टांगी नहीं जाएगी, बल्कि स्थापित की जाएगी। छह टन वजनी लालटेन राजद के प्रदेश कार्यालय के दो एंट्री गेट के बीच में स्थापित किया जाएगा। राजद के नेताओं ने नाम न जाहिर करने की शर्त पर बताया है कि सीमेंट और छड़ से यह लालटेन बनाई जा रही है और इसे माहिर मूर्तिकार बना रहे हैं। प्रदेश में बिजली की बड़ी आपूर्ति के बीच जदयू और भाजपा जैसे दल इस चुनाव चिन्ह का ही मजाक उड़ाते हुए अक्सर कटाक्ष करते हुए कहते हैं कि अब घर घर बिजली है, बिहार में लालटेन की जरूरत नहीं है। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह सप्ताहांत में दो दिनों के दौरे अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स पहुंचेंगे। खास बात यह है कि ऐसा पहली बार होगा जब शाह को नेशनल सिक्योरिटी गार्ड यानी एनएसजी की सुरक्षा दी जाएगी। यह फैसला पानी से घिरे हुए इलाकों को देखते हुए लिया गया है। यह पहली बार होगा जब उन्हें यात्राओं के दौरान इतना कवच मिल रहा है। वरिष्ठ अधिकारी ने जानकारी दी, एक टीम मौके पर पहले ही पहुंच जाएगी। एनएसजी कमांडोज की टीम पूरी तरह प्रशिक्षित है और किसी भी हालात का आसानी से सामना कर सकते हैं। वे मंत्री के मौजूदा सुरक्षा दल और स्थानीय पुलिस सुरक्षा के साथ काम करेंगे। उनके साथ सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स भी मौजूद रहेगी। दो दिनों की यात्रा के दौरान शाह कई ऐतिहासिक जगहों पर जाएंगे। आने वाले दिनों में शाह उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर भी जाएंगे। घाटी में मौजूदा हालात के मद्देनजर सुरक्षा बल जम्मू कश्मीर में भी हालात का जायजा ले रहे हैं, जहां गृहमंत्री कई जगहों का दौरा करेंगे।
सीमाई सुरक्षा और उसकी स्थिति का आकलन करने के लिए पहली बार इस तरह का कदम उठाया जा रहा है। देश की राजधानी दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने उपराज्यपाल अनिल बैजल को चिट्ठी लिख छठ पूजा समारोह की अनुमति देने का आग्रह किया है। केजरीवाल ने कहा कि मैंने माननीय एलजी से दिल्ली में छठ पूजा समारोह की अनुमति देने का आग्रह किया है। कोरोना अब नियंत्रण में है और कई अन्य राज्यों ने इसकी अनुमति दी है। केजरीवाल के इस कदम को राजनीति से प्रेरित माना जा रहा है। वे जानते हैं कि अनुमति मिले न मिले, लोगों के दिलों में उन्हें जगह जरूर मिलेगी। वहीं एक अन्य मामले में दिल्ली पॉल्यूशन कंट्रोल कमेटी ने आदेश जारी कर कहा है कि दिल्ली में किसी भी सार्वजनिक जगह पर दुर्गा मूर्ति विसर्जन की अनुमति नहीं होगी। लोगों को घरों में ही बाल्टी या कंटेनर में विसर्जन करना होगा। दुर्गा पूजा उत्सव से पहले दिल्ली प्रदूषण नियंत्रण समिति ने किसी भी जलाशय में मूर्ति विसर्जन पर रोक लगा दी है। समिति ने कहा कि इसके चलते नदियों और झीलों में होने वाला प्रदूषण चिंता का विषय है। पूजा समिति से कहा गया है कि पूजा सामग्री जैसे फूल, सजावट का सामान आदि मूर्ति विसर्जन से पहले हटा ले। घर घर जाकर जो लोग वेस्ट कलेक्ट कर रहे हैं उनको दे ताकि पर्यावरण सुरक्षित रहे। इसकी अवहेलना करने पर पचास हजार जुर्माना देना होगा।
लगातार बातचीत के बावजूद भी चीन के साथ सीमा पर तनाव बना हुआ है। विशेषज्ञ मानते हैं कि चीन की मंशा ठीक नहीं, उसकी नीयत में ही खोट है। सर्दी में एक बार फिर गलवान जैसी हिंसक झड़प से इनकार नहीं किया जा सकता है। इस बीच रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने कहा है कि अफगानिस्तान में अपनी जड़ें जमा चुके आतंकी पड़ोसी देशों के लिए परेशानी का कारण बन सकते हैं। उन्होंने प्रत्यक्ष विस्तार का भी अंदेशा जताया है। उधर नॉर्वे के कोन्सबर्ग शहर में एक व्यक्ति ने धनुष और बाण से अनेक लोगों को घायल कर दिया है। अभी तक पांच लोगों की मौत भी हो चुकी है। उसका मकसद अभी पता नहीं चल पाया है। कोरोना वायरस कहां से और कैसे फैला, ये पता लगाने के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन 26 विशेषज्ञों को वुहान भेज रहा है। उसका मानना है कि यह अंतिम प्रयास साबित हो सकता है। राहत की बात यह है कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने 19 माह बाद कनाडा और मैक्सिको से लगती अमेरिकी सीमाएं खोल दी है। लोग सड़क और हवाई मार्ग से इन दोनों देशों में आवागमन कर सकेंगे। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
भारत और चीन के बीच तेरहवें राउंड की बातचीत के बाद भी बॉर्डर पर तनाव बना हुआ है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि भविष्य में पूर्वी लद्दाख के लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर टकराव की संभावना और बढ़ सकती है। यह भी संभव है कि बीजिंग बातचीत को नियमित न रखे। बॉर्डर पर चीन द्वारा सेना की अधिक तैनाती के बाद से डिसएंगेजमेंट प्लान को लेकर भारत बहुत भरोसा नहीं कर पा रहा है। उल्टे चीन ने बॉर्डर पर तनाव को लेकर भारत को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा है कि भारत की मांगे अनुचित है। एक रिपोर्ट बताती है कि भविष्य में गैलवन जैसे हिंसक संघर्ष फिर से हो सकते हैं। प्रिंट ने सूत्रों के हवाले से बताया है कि आने वाली सर्दी भारतीय सैनिकों के लिए मुश्किल भरी हो सकती है। मार्च अप्रैल 2022 में एक बार फिर बॉर्डर पर हिंसक संघर्ष संभव है।
अप्रैल मई 2021 से पूर्वी लद्दाख में स्टैंड ऑफ की स्थिति बनी हुई है। दोनों देशों ने इसे सुलझाने के लिए तीन स्तर पर काम कर रहे हैं। विदेश मंत्रियों के साथ बातचीत, डिप्लोमेटिक बातचीत और मिलिट्री स्तर पर बातचीत। इस सब के साथ ही दोनों देशों के टॉप सुरक्षा सलाहकारों के बीच भी बातचीत हुई है, लेकिन 20 महीने से अधिक बीत जाने के बाद भी मामला सुलझता नहीं दिख रहा है। साफ है कि चीन की मंशा ठीक नहीं, उसकी नीयत में ही खोट है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने कहा है कि अफगानिस्तान में स्थिति आसान नहीं है। आतंकवादी पड़ोसी देशों को अस्थिर करने की कोशिश कर सकते हैं। यही नहीं, प्रत्यक्ष विस्तार की भी कोशिश कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि इराक और सीरिया के आतंकी सक्रिय रूप से अफगानिस्तान में दाखिल हो रहे हैं और यह खतरे का संकेत है। बता दें कि पुतिन इसके पहले आतंकवादी समूहों के सदस्यों को अफगानिस्तान में राजनीतिक उथल-पुथल का फायदा उठाकर बतौर शरणार्थी पूर्व सोवियत देशों में आने की चेतावनी दे चुके हैं। दोनों देश अफगानिस्तान के साथ सीमा साझा करते हैं। ताजिकिस्तान के राष्ट्रीय सुरक्षा प्रमुख साइमुमिन यतिमोव ने भी अफगानिस्तान से अपने देश में ड्रग्स, हथियार, गोला बारूद की तस्करी के प्रयासों में तेजी की आशंका व्यक्त की है। इसी के कारोबार से तालिबान को फंडिंग के भी आरोप लगते रहे हैं। दूसरी तरफ तालिबान का कहना है कि वह मध्य एशियाई देशों के लिए खतरा नहीं है। याद रहे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी बीस में हिस्सा लेते हुए कहा था कि अफगानिस्तान आतंकवाद का अड्डा न बने। मोदी ने यह सुनिश्चित करने की आवश्यकता को भी रेखांकित किया कि अफगान क्षेत्र क्षेत्रीय या वैश्विक स्तर पर कट्टरपंथ और आतंकवाद का अड्डा नहीं बनना चाहिए। नॉर्वे के कॉन्सबर्ग शहर में पुलिस ने एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है जिस पर पांच लोगों की हत्या का आरोप है। उसने धनुष और बाण से हत्याएं की। पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन उसका मकसद अभी पता नहीं चल पाया है। यह घटना कॉन्सबर्ग शहर में हुई, जो नॉर्वे के उत्तर पूर्व में है। अधिकारियों ने बताया कि इस व्यक्ति ने परचून की दुकान के पास लोगों पर तीर कमान से हमला किया। इस व्यक्ति ने अकेले ही घटना को अंजाम दिया है। पुलिस ने आरोपी की पहचान उजागर नहीं की है और उसका आतंकवाद से संबंध होने पर भी टिप्पणी नहीं की है। अधिकारियों का कहना है कि और जांच के बाद ही इस बारे में कुछ कहा जा सकेगा। पुलिस को घटना के बारे में स्थानीय समय के मुताबिक शाम करीब साढ़े छह बजे सूचना मिली थी। नॉर्वे की कार्यवाहक प्रधानमंत्री एर्ना सोलबर्ग ने इस घटना को विभत्स करार दिया, जबकि प्रधानमंत्री बनने जा रहे जोनास स्टोरे ने इसे क्रूर और नृशंस बताया। घायलों में पुलिस अफसर भी। नॉर्वे के मीडिया ने लिखा है कि हिंसा के डर से शहर के कई इलाकों को खाली करा लिया गया था। घटनास्थल पर दर्जनों हेलीकॉप्टर और एम्बुलेंस पहुंची थी। घायलों को आईसीयू में रखा गया है।
कोरोना वायरस कहाँ से और कैसे फैला, ये पता लगाने के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन ने 26 एक्सपर्ट्स का एक नया एडवाइजरी ग्रुप बनाया है। यह ग्रुप चीन में कोरोना के ओरिजिन की जांच करेगा। टीम में दुनिया भर से मिले 700 आवेदनों में से 26 एक्सपर्ट को उनके वर्ल्ड क्लास एक्सपीरियंस को ध्यान में रखते हुए चुना गया है। ये animal health, clinical medicine, virology और जीनोमिक्स से जुड़े हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन की एक टीम ने इस साल की शुरुआत में भी चीन के वुहान शहर में चार हफ्ते तक रुककर जांच की थी, लेकिन किसी पुख्ता नतीजे तक नहीं पहुंच पाई थी। इसीलिए चीन से कहा है कि इस बार शुरुआती केसों से जुड़े डेटा उपलब्ध करवाए जाए। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा है कि दुनिया को रोक देने वाले कोरोना वायरस का ओरिजिन पता करने की ये आखिरी कोशिश हो सकती है। बता दें कि कोरोना का पहला केस दिसंबर 2019 में चीन के वुहान शहर में सामने आया था और आशंका है कि वहीं से यह वायरस पूरी दुनिया में फैला है। हालांकि चीन बार-बार यही कहता रहा है कि वुहान की लैब से वायरस लीक होने के दावे गलत है और अब और जांच की जरूरत नहीं है। अनेकों देशों ने चीन के इस बात का खंडन करते हुए उसे कटघरे में खड़ा किया है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने 19 माह बाद कनाडा और मैक्सिको से लगती अमेरिकी सीमाएं खोल दी है। लोग सड़क और हाईवे मार्ग से इन दोनों देशों में आवागमन कर सकेंगे। यात्रा की मंजूरी के लिए टीके की दोनों डोज लगी होना अनिवार्य शर्त होगी। बिना दोनों डोज अनुमति नहीं मिलेगी। नवंबर से ये फैसला लागू होगा। सूत्रों के अनुसार अन्य देशों से आने वाले लोगों के लिए भी यात्रा प्रतिबंधों को हटाए जाने के बारे में जल्द ही फैसला किया जाएगा। बिडेन प्रशासन द्वारा यात्रा प्रतिबंधों को हटाए जाने के इस कदम को अमेरिकी अर्थव्यवस्था में तेजी लाने के प्रयासों के रूप में देखा जा रहा है। उल्लेखनीय है कि अमेरिका ने अब तक अपने देश में आने और जाने के लिए गैर जरूरी यात्रा पर प्रतिबंध लगाया हुआ है। जरूरी यात्रा साबित करने पर ही अनुमति दी जा रही है। सड़क मार्ग से कनाडा और मैक्सिको आने और जाने वाले लोगों के लिए जहां टीके की दोनों डोज जरूरी होंगी, वहीं हवाई यात्रियों के लिए दोनों डोज के साथ-साथ कोरोना का निगेटिव सर्टिफिकेट होना भी जरूरी होगा। एक आंकलन के मुताबिक यात्रा प्रतिबंधों के कारण सिर्फ न्यूयॉर्क को अब तक लगभग 5000 करोड़ रुपए का नुकसान हो चुका है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।